यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो गाइस आज हम पढ़ने वाले हैं SECTORS OF INDIAN ECONOMY, जो है class 10 का इकोनॉमिक्स का CHAPTER नंबर 2। ठीक है, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट CHAPTER है और इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट CHAPTER है हमारा डेवलपमेंट। ठीक है, तो ये वाला जो CHAPTER है इसके नोट्स आपको इसी वीडियो में मिल जाएंगे, या आप हमारा टेलीग्राम चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, उसमें भी आपको इसके नोट्स मिल जाएंगे। ठीक है, तो SECTORS OF INDIAN ECONOMY पूरा CHAPTER आज हम वन शॉट में ख़त्म करने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं economic activity are classified into group using some important criterion, this groups are known of sector of economy. तो इसमें क्या कह रहे हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को क्लासीफाई करा है कुछ ग्रुप्स में जो इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया के, मतलब हम उन्हें क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया मानते हैं, और ये ग्रुप्स जो हैं SECTORS OF ECONOMY के नाम से जाने जाते हैं। ठीक है, people around us are engage in different activities to earn livelihood, some may be producing good while other may be delivering services. ठीक है, तो इसमें क्या कह रहे हैं, जो पीपल अराउंड अस, जो हमारे आसपास के लोग हैं वो इन एक्टिविटीज़ से क्या कर रहे हैं, पैसे कमा रहे हैं अपने रोज़ाना खर्चे को चलाने के लिए। जो कुछ हैं वो प्रोड्यूस कर रहे हैं उन चीज़ों को, और कुछ क्या कर रहे हैं, वो जो चीज़ प्रोड्यूस हुई है उसे क्या कर रहे हैं, डिलीवर की सर्विसिंग, मतलब डिलीवर कर रहे हैं इधर से उधर। ठीक है, अब classification on the basis of nature of activities, तो ये अब हम कुछ क्लासिफिकेशन देखते हैं। सबसे पहला जो क्लासिफिकेशन है वो है SECTORS OF INDIAN ECONOMY के तीन हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी, टर्शरी। ठीक है, तो ये तीन हम पहले पढ़ते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं primary sector. The economic activities which are connected with the extraction and the production of natural resources, for example agriculture, fishing, mining etcetera fall under primary sector. अब जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं जो कनेक्टेड हैं नेचुरल रिसोर्सेज से, जैसे कि एग्रीकल्चर से, वो हमारे किसके अंदर आते हैं, प्राइमरी सेक्टर के आते हैं। इसलिए तो प्राइमरी सेक्टर का दूसरा नाम क्या है, एग्रीकल्चरल सेक्टर। ठीक है, अब हम देखते हैं secondary sector. The economic activities which are related to the manufacturing process, for example manufacturing of steel, fall under secondary, secondary sector. जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है जो मैन्युफैक्चरिंग के काम से जुड़े रखी हैं वो किसके अंदर आती हैं, हमारे सेकेंडरी सेक्टर के, जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग ऑफ स्टील। अब सेकेंडरी सेक्टर आपको मैं थोड़ा डीप में बताता हूँ। जो सेकेंडरी सेक्टर होता है वो डिपेंड होता है प्राइमरी सेक्टर में, किसके लिए, रॉ मटेरियल के। जैसे कि अब मैं एक एग्जांपल लेता हूँ कि मैंने ना गाय से, ये जो गाय है यहाँ से दूध निकाला। अब कुछ लोग तो होंगे जो सीधा दूध खरीद लेंगे, लेकिन कुछ होंगे जो बटर खाना चाहेंगे, तो मैं उसको सेकेंडरी सेक्टर में लाऊंगा और उससे बटर बनाऊंगा, और जैसी बटर बन जाएगा फिर मैं उसको टर्शरी सेक्टर के पास भेज दूंगा और वो ट्रांसपोर्ट करके उसको दुकानों, मॉल, हर जगह क्या कर देगा, प-, बांट देगा, मतलब कि पहुंचा देगा। उसकी वजह से वो किसके पास चले आएगा, सीधा कंज्यूमर के पास में।
सेकेंडरी सेक्टर समझ आया? अब टर्शरी सेक्टर का आधा काम मैंने बता दिया कि वो ट्रांसपोर्टेशन में मदद करते हैं। The economic activity the that are mostly based on providing service to the society like transportation, banking, insurance, etc. fall under the tertiary sector. Transportation तो होता ही है, बैंकिंग बैंकिंग भी एक सर्विस है। जितनी भी सर्विसेज हमें दी जाती हैं वो किसके अंदर आती है? टर्शरी सेक्टर के अंदर आती हैं। जैसे कि बैंकिंग हो गया, इंश्योरेंस हो गया और आपकी ट्रांसपोर्टेशन हो गया, जितने भी आपके क्या होते हैं सर्विसेज होती हैं वो आपकी टर्शरी सेक्टर के अंदर आती हैं। ये तीनों जो सेक्टर्स हैं ये क्या है, are dependent on each other. जैसे कि प्राइमरी ही नहीं होगा तो सेकेंडरी पे कैसे जाएगा, अगर रॉ मटेरियल ही नहीं होगा तो सेकेंडरी में क्या सामान जाएगा, कुछ नहीं। और सेकेंडरी में अगर कुछ नहीं बनेगा तो ट्रांसपोर्ट क्या करेगा, कुछ भी नहीं। ठीक है, तो तीनों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जिसे हम जीडीपी के नाम से जानते हैं, the value of final good and services produce in each sector during a particular year providing the total production of the sector of that year and the sum of the production in their नहीं three sector give the gross domestic product of a country. GDP show how big the economy of country is. तो ये बहुत ही बड़ा सा डेफिनेशन है, पर मैं आपको इसको बिल्कुल आसानी से समझाता हूँ। तो इसका मतलब क्या है, जितनी भी वैल्यू फाइनल गुड्स की वैल्यू होगी या सर्विसेज से जितना भी पैसा आएगा उन सबको जोड़ के, जैसे कि एक साल में दस हज़ार की मान लो, दस हज़ार की फाइनल गुड और, अ, हर सेक्टर से इतनी कमाई आई है, दस हज़ार टोटल आई है, तो जितना भी तीनों सेक्टर का प्रोडक्शन होगा वो क्या होगा, हमारा जीडीपी होगा। जितना भी तीनों सेक्टर से हमारा प्रोडक्शन निकल रहा है टोटल, उसको हम क्या कहते हैं, जीडीपी कहते हैं। अब वो प्रोडक्शन ऐसे नहीं कि दस किलो चावल, नहीं, उसकी वैल्यू, उसका कितना मुना, मतलब कितने पैसे का है वो, उसको हम जीडीपी कहेंगे। और जीडीपी क्या शो करता है, हमारी इकोनॉमी ऑफ कंट्री, मतलब कि हमारे इकोनॉमिक, हमारी कंट्री की इनकम। आप ये समझ लो कि कंट्री की इनकम हमारी जीडीपी होती है। ठीक है, जितना भी हमारा अगर प्रोडक्शन बढ़ेगा तो हमारी जीडीपी बढ़ेगी, मतलब कि कंट्री की इनकम बढ़ रही है। अगर हमारा प्रोडक्शन तीनों सेक्टर से कम हो गया तो हमारा क्या हो जाएगा, प्रोडक्शन कम हो जाएगा और तीनों से, और हमारी कंट्री की जीडीपी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, comparing the three sector between 1973 and 2003। ठीक है, अब तीनों सेक्टर्स की देखते हैं हम क्या GDP. GDP by primary sector, secondary sector, tertiary sector, तीन कलर दे रखे हैं। 1973 में देखो कितना कम था, बीस हज़ार से तीस हज़ार हमारा टर्शरी था और पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार हमारा सेकेंडरी और ज़ीरो से दस हज़ार हमारा प्राइमरी सेक्टर। अब देखो तो कितना बढ़ चुका है, क्योंकि प्रोडक्शन क्या हो रहा है, बढ़ रहा है हर जगह से। अब ये हमारी जीडीपी है, वो क्या था हमारा, ये तीनों सेक्टर्स से था और ये शेयर है कि शेयर्स कितने बड़े हैं। तो देखो शेयर भी हमारा बहुत कुछ बढ़ा है, टर्शरी का बढ़ा है, प्राइ-, सेकेंडरी का, प्राइमरी का हमारा कम हो गया। अब इसका मतलब क्या है, लोग क्या हो रहे हैं, मूव कर रहे हैं प्राइमरी से टर्शरी या सेकेंडरी में। प्राइमरी में हमें खेतों में काम करना पड़ता है, मतलब नेचुरल जगहों में काम करना पड़ता है, लेकिन सेकेंडरी में फैक्ट्रीज में, मिल्स में, इनमें काम करना पड़ता है। और टर्शरी में हमें प्रोडक्ट मतलब ट्रांसपोर्टेशन करनी होती है, बैंक में बैठना होता है, इंश्योरेंस करना होता है। तो लोग मेहनत कम करना चाहते हैं लेकिन मुनाफा ज़्यादा पाना चाहते हैं, तो मेहनत कम करके वो क्या करें, सेकेंडरी और टर्शरी में मूव हो रहे हैं। अब shares of sectors in employment, अब एम्प्लॉयमेंट कितने लोगों को मिली है और कितनों को नहीं मिली। प्राइमरी सेक्टर में कम मिली है, टर्शरी में ज़्यादा मिली है। देखो मैंने बोला ना टर्शरी में ज़्यादा लोग जा रहे हैं, तो टर्शरी में क्या लोग ज़्यादा गए हैं और प्राइमरी में कम हो रहे हैं और सेकेंडरी में भी गए हैं, ठीक है। तो ये तीन बहुत थे। अब हमने पहले देखा था क्लासिफिकेशन ऑफ सेक्ट, देखो ये वाला पढ़ा था ना हमने topic sector of Indian economy में तीन पार्ट। अब हम पढ़ेंगे हमारा क्लासिफिकेशन ऑन ओनरशिप की जो भी सेक्टर ऑफ इकोनॉमी है वो पब्लिक और प्राइवेट दो लोग उसे ओन कर सकते हैं, या तो पब्लिक के होगी या तो प्राइवेट होगी। Public sector the government owns most of the asset and provide all the services. अब पब्लिक में होता है जो चीज़ हमें गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, गवर्नमेंट प्रोवाइड जैसे कि हमें रेलवे हो गया, पोस्ट हो गया, मतलब जो पोस्ट डाक जाता है, ठीक है, ये सब हमारे क्या होते हैं पब्लिक सेक्टर जो हमें गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है। प्राइवेट सेक्टर जैसे कि टाटा, वोडाफोन, रिलायंस, ये सब हमारे क्या है प्राइवेट सेक्टर है। Ownership of asset and delivery of service is the in the hand of private individual. अब हम क्लासिफिकेशन देखते हैं एम्प्लॉयमेंट के बेसिस पे सेक्टर ऑफ इकोनॉमी के, ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड, ठीक है। Organise sector people have assured work and term of the employment are regular. इसमें क्या होता है, ऑर्गेनाइज सेक्टर होते हैं जिसमें पीपल्स जो भी लोग हैं उन्हें ये कंफर्म होता है कि उनकी नौकरी क्या है, सेव है, सिक्योरिटी है, कि ये कभी भी वो हमें निकाल नहीं सकता नौकरी से, ठीक है, कभी भी कि मेरा मन कर रहा है मैं इसको नौकरी से निकाल देता हूँ तो निकाल दे, ऐसा नहीं है। प्रॉपर वर्क मिलेगा, छुट्टियाँ मिलेंगी और जब जब छुट्टी मिलेगी उन उसके भी उसको पैसे मिलेंगे। ये नहीं कि जिस दिन तुमने छुट्टी मारी उस दिन के पैसे कट गए, नहीं, आपको पैसे मिलेंगे, संडे के छुट्टी के पैसे मिलेंगे, ठीक है। अनऑर्गेनाइज क्या होते हैं, it consist of small and scattered which are not in the control of government, it has low pay and unsecured job. इसमें क्या होता है, गधा मजदूरी, गधा मजदूरी क्या लेबरी जो लोग करते हैं उनकी क्या कंफर्म होती है कि तीस दिन भाई मतलब थ्री सिक्सटी फाइव डेज हमें क्या मिलेगी job, three sixty five days हमें काम मिलेगा। ऐसा नहीं होता ना कभी मिला कभी नहीं मिला, सब राम भरोसे, ठीक है। पर अभी हमने ऑर्गेनाइज में क्या देखा, काम पक्का मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट है और रेगुलर आना है। इसमें एक दिन भी छुट्टी काटी पैसे डिडक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अब ये कुछ नहीं है। अब अनएम्प्लॉयमेंट क्या होती है, When a person is willing to work at a job prevailing wage rate but fails to get a job, is it is called unemployment. एक पर्सन काम करने योग्य तो है, काम कर भी रहा है, ठीक है, वेज पर वो क्या करता है, जॉब पाने में सफल नहीं हो पाता। सब उसमें गुण है जॉब लेने के, पर उसको कोई जॉब नहीं दे रहा, तो वो अनएम्प्लॉयमेंट है। अब टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट देखोगे तो सीजनल, डिसगाइड, स्ट्रक्चरल, साइक्लिकल और फ्रिक्शनल, पाँच यहाँ पे लिखे हैं। सबसे पहले देखते हैं हम seasonal unemployment. The unemployment which generate due to the variation in the season is called seasonal development. जो अनएम्प्लॉयमेंट सीजन के साथ आती है, मतलब कि जैसे कि अभी कौन सा छोड़ो, सीजन चल रहा है हमारा गेहूं का, तो गेहूं काटने के लिए किसी ने बुला लिया, तो बस गेहूं कट गए, वो उसकी छुट्टी। अब ये थोड़ी है कि तीन सौ पैंसठ दिन वो गेहूं ही काटेगा, नहीं ना, तो उसका क्या सीजन वाइज उसको एम्प्लॉयमेंट मिलेगी। अब डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट देखें, when more people are working than required it is called disguised unemployment. अब इसका एक एग्जांपल लेते हैं, वो यहाँ पे ब्रश ले लेता हूँ। देखो आपके पास क्या है, एक ना ज़मीन है, क्या है, एक ज़मीन, एक ज़मीन है, इसमें कम से कम ना दो लोग अगर रोज़ काम करें तो ना अच्छी खासी क्या जॉब मतलब पैसा आ सकता है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे एक और बंदे को ऐड कर दूँ और दो और बंदों को ऐड कर दूँ, समझो, ठीक है, काम कौन मतलब काम दो मिलकर तो बहुत अच्छी तरीके कर सकते हैं, लेकिन चार मिलकर भी तो कर सकते हैं। लेकिन जब चारों मिलकर करेंगे ना तो क्या होगा, चारों कितना भी जोर लगा लो वो ज़मीन उतना ही तो देगी ना जितना दो बंदे कर रहे थे। अगर वो दो जो नए आए वो कुछ और काम करते तो ज़्यादा पैसे वो कमा सकते थे, लेकिन नहीं, उन्हें तो वहीं पे अपनी टांग घुसानी। तो ये क्या है, हमारा डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट है कि ज़रूरत से ज़्यादा लोग अगर कहीं काम करने लग जाए तो वो हमारा डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट। तो अब देखते हैं structural unemployment. When the economic fail to generate enough job is called structural unemployment. जब हमारी इकोनॉमी जो है फेल हो जाती है बंदों को जॉब देने के लिए तो हम उसे स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। अब देखते हैं the unemployment that create because of depression in an economy is it is called cyclical unemployment. कोई अनएम्प्लॉयमेंट डिप्रेशन आने से हो रही है, मतलब इकोनॉमी में दबाव आने से हो रही है, तो हम उसे साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट कहेंगे। When unemployment happen because of transferring from one job to another, the period between changing the job is called frictional unemployment. अब अनएम्प्लॉयमेंट एक इसलिए भी होती है कि हमें ना एक जॉब से दूसरी जॉब में ट्रांसफ़र होना पड़ता है, तो जिस बीच में हम ट्रांसफ़र हो रहे हैं उसके बीच का वक्त जो होगा वो हमारा फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट होगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को करना सब्सक्राइब। आज की वीडियो के लिए इतना ही। CHAPTER पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए CHAPTER के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।